चैनल physics Wallah की शुरुआत की। इसके जरिए उन्होंने भारत के कोने-कोने में अच्छी शिक्षा पहुंचाने का काम किया। उनके इस सफर में उन्हें कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, पर हर बार अपने स्टूडेंट्स के बेहतरीन रिजल्ट्स देखकर उनका हौसला बढ़ता रहा। कोरोना महामारी के समय alakh pandey ने physics Wallah ऐप की शुरुआत की, जिससे स्टूडेंट्स को पढ़ाई करने में कोई परेशानी ना हो। alakh pandey के इस सपने ने हजारों सपनों को पंख दिए और इस सफर में उनकी प्रेरणा बने उनके स्टूडेंट्स। यही कारण है कि इतने कम समय में physics Wallah के प्रोप्राइटरी चैनल्स पर 1 करोड़ से ज्यादा बच्चे जुड़ चुके हैं और करीब 3.5 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स ने इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड किया है। शिक्षा के क्षेत्र में alakh pandey के सराहनीय योगदान को देखते हुए जी मीडिया ने उन्हें exemplary impact on Indian startup ecosystem education के अवार्ड से भी नवाजा।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ करिश्मा। पैसा किसी के सपने को साकार करने की राह में बाधा नहीं हो सकता। ये शब्द हैं उस इंसान के जो एक एजुकेशन रिफॉर्मर हैं, एजुकेशन टेक एक्सपर्ट हैं और physics Wallah प्राइवेट लिमिटेड के फाउंडर और सीईओ हैं alakh pandey। PW app जो एक अफोर्डेबल और इजीली एक्सेसिबल ऑनलाइन एजुकेशन है, जो बच्चों को मुख्य रूप से मेडिकल और इंजीनियरिंग की परीक्षाएं जैसे नीट और जेईई के लिए तैयार करता है। पीडब्ल्यू ऐप में आखिर क्या खास है, इसके बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ alakh pandey खुद मौजूद हैं। बहुत बहुत आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
और इसके साथ ही हमारे साथ हैं स्टूडेंट्स जिन्होंने पीडब्ल्यू ऐप से जुड़कर कामयाबी हासिल की है। मैं उन बच्चों का भी आपसे परिचय करवाती हूं। आज हमारे साथ मौजूद हैं उज़मा जहरा, मोहसिन हसन, रूबी, ऋतु चौहान, नवरीत और आदित्य। तो चर्चा की शुरुआत करते हैं। अलख जी, सबसे पहले मेरा आपसे ही सवाल है, पीडब्ल्यू ऐप के बारे में बताएं और उसकी शुरुआत आखिर कैसी थी, इसके पीछे की सोच आखिर क्या थी?
तो सोच तो ऐसे आई कि मेरी जो पर्सनल लाइफ थी वो भी कुछ ऐसी थी कि हम लोग जब क्लास सिक्स में थे तो हम लोग का खुद का घर बिक गया था, फिर हम लोग उसके बाद रेंट के घर पे रहते थे और इतने पैसे हो नहीं पाए कभी कि मैं एक क्वालिटी एजुकेशन ले पाऊँ, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन हमेशा हाई कॉस्ट पे होती है इंडिया में। तो कभी मैं कोई बड़ी कोचिंग नहीं कर पाया, आईआईटी के लिए कोटा नहीं जा पाया, अपने शहर की बड़ी कोचिंग नहीं ज्वाइन कर पाया और वो सपना रह गया। फिर उसके बाद मुझे लगा कि यार ये सपना मेरा रह गया, सबका नहीं रहना चाहिए। तो फिर मैंने उसके बाद यूट्यूब पे पढ़ाना स्टार्ट किया, खूब से खूब सारे बच्चे वहाँ पे पढ़ने लगे और काफ़ी अच्छा लगने लगा। धीरे धीरे हमारा प्लेटफॉर्म यूट्यूब में आईआईटी जेईई और नीट का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बन गया। आज हमारे यूट्यूब पे लगभग 10 मिलियन बच्चे हमसे जुड़े हैं, 1 करोड़ बच्चे हमसे यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं।
उसके बाद हम पीडब्ल्यू ऐप लेके आए। ऐप इसलिए लेके आए क्योंकि वहाँ पे कंप्लीट करिकुलम मिलता है, कंप्लीट प्लेटफॉर्म मिलता है, टेक्नोलॉजी मिलती है। आप वहाँ पे डीपीपी दे सकते हो, टेस्ट के दे सकते हो, वीडियो सोल्यूशन, बच्चों को पूरा एनालाइज कर सकते हो। बहुत सारे टीचर्स मेरे साथ आ गए, अकेले मैं क्या कर सकता हूँ, एक अकेला इंसान दुनिया नहीं बदल सकता।
जी।
तो मेरे जैसे बहुत सारे alakh pandey आए, हम सब जुड़े और फिर हम लोग ऐप पे आए। आज हमारे ऐप पे करीब 35 लाख बच्चे पढ़ते हैं। हर रोज 5.5 लाख बच्चे 1.5 घंटा हमारे ऐप पे बिताते हैं, जो कि इस पूरे एडटेक इंडस्ट्री में एक बहुत ही बड़ी बात है। तो एक रेवोल्यूशन है और ये रेवोल्यूशन मुझे लगता है बच्चों की वजह से ही आ रहा है।
तो चलिए हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स भी जुड़े हुए हैं। उज़मा जहरा, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ही है, क्या आपको कभी alakh sir की क्लासेस लेते वक्त कोई भी लैंग्वेज बैरियर का इशू फेस करती हैं आप?
Ji ma'am. No ma'am, I didn't face any uh, language barrier uh, during the uh, class of Alakh sir because uh, Alakh sir simple Hindi language में पढ़ाते हैं और साथ-साथ English words use करते हैं which are very easy to understand. So I didn't face any such kind of issue.
चलिए, यानी कि कोई लैंग्वेज बैरियर नहीं है, लेकिन आपने बताया था एक इंटरव्यू में कि alakh sir अच्छे टीचर के साथ साथ एक अच्छे मोटिवेटर भी हैं। क्या आप कोई भी एक मोटिवेशनल कोट्स उनका हमारे साथ शेयर करना चाहेंगी जिससे आप इंस्पायर हुई हैं?
Ji ma'am. I started from the YouTube Alakh Pandey sir because I searched Physics Wallah there. Alakh sir uh, ने वहाँ पे मैंने स्टार्ट किया ग्रेविटेशन का टॉपिक मैम, लेकिन उससे पहले मैंने alakh sir की एक मोटिवेशनल कोट सुनी और जिसकी मुझे उस टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी ma'am, because my 8th class results were not that much sufficient. जब मैंने alakh sir की वो, अ, कोट जो है सुनी, उससे मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुई और ये कोट थी, a single sheet of paper can't decide my future. Ma'am वही से मैंने स्टार्ट किया। मुझे लगा कि सच में ये मार्कशीट जो है ये मेरा फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा, मुझे अपना विजन जो है बहुत ज़्यादा ब्रॉड करना है। वो मैंने सब alakh sir से सीखा है कि कैसे अपने विजन को ब्रॉड करते हैं। और with the passage of time, I started learning from uh, Physics Wallah channel on YouTube and पहली बार मैम मुझे ऑनलाइन क्लासेस से ऑफलाइन की फीलिंग आई मैम।
Uzma Zehra,
मुझे alakh sir ने है नाइन्थ से इंस्पायर किया है और पढ़ाया alakh sir, uh, alakh sir ने ही है मैम, जो मैं आज इस स्टेज पे पहुंची हूँ कि मैंने अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही नीट जैसा एग्जाम क्रैक किया and all the credit goes to Alakh Pandey sir.
आपकी बातों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि आप कितनी ज्यादा उनसे इंस्पायर हुई हैं, और क्योंकि आपके पेरेंट्स भी हैं तो आपके फादर से मैं जानना चाहूंगी कि आप अपनी बेटी को लेकर आप क्या सोचते हैं, आगे भविष्य उसका कैसे देखते हैं?
Ji ma'am.
मैं बहैसियत एक लेबर काम करता हूँ पीएचई डिपार्टमेंट। मेरे, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, मतलब मेरा तनख्वाह सिर्फ सात हज़ार रुपये थे मैं जो महीने में ले रहा हूँ। मेरे पास इतने पैसे नहीं कि शहर में जाके अपनी बेटी को मतलब भेज सकूँ ताकि बड़े-बड़े कोचिंग सेंटर में उसको मतलब, अ, एड-, एडमिशन करूँ, मगर मेरे पास उतने पैसे नहीं है। इसने खुद सर्च किया है यूट्यूब में alakh sir, alakh sir को, और उसने खुद स्टार्ट किया है विदाउट फीस पढ़ाई, तो लास्ट में इसने मतलब अपनी कामयाबी हासिल की है।
जी। ठीक है, अब आगे हम बढ़ते हैं। मोहसिन भी क्योंकि हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे ही हम बात करते हैं। मोहसिन, आप बताएं कि अब आप अपनी सिटी के रोल मॉडल बन गए हैं तो आपको कैसा फील होता है?
जी मैम, thank you ma'am. पहले तो बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इंडिया के बिगेस्ट प्लेटफॉर्म पे मैं बैठा हूँ alakh sir के साथ, क्योंकि हमेशा से ड्रीम रहा है मेरा अपने सर के साथ, जिसने इतना, इतने स्ट्रगल के बाद जो मैंने इतना स्ट्रगल किया अपने नीट के प्रिपरेशन के दौरान, उसमें मेरे हेल्प, जो मैंने ड्रीम देखा था नाइन्थ टेंथ से कि मैं डॉक्टर बनूँ, नीट का एग्ज़ाम क्लियर करूँ, क्योंकि जब भी हमारे अलेवन ट्वेल्थ में मैं कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकता था तो मैं स्कूल भी बंद थे, तो उस वक्त मेरा कोई ऑप्शन नहीं था कि मैं, मैं क्या करूं, मैं नीट का एग्ज़ाम कैसे। उसके बाद मुझे मेरे भाई ने physics Wallah के बताया, फिजिक्स वाले के, physics Wallah के बारे में बताया, तो मैं बहुत ही खुश हुआ कि सर ने इतना यूट्यूब के सारा कंटेंट डाला है फ्री, तो मैं अपना सपना परस्यू कर सकता हूँ, मैं अपना ड्रीम परस्यू कर सकता हूँ, मैं भी डॉक्टर बन सकता हूँ।
जिस तरीके से आप लोग की ये सोच है, कहीं ना कहीं alakh जी ये दिखाता है कि आ, कितने ज्यादा ये आपसे इंस्पायर हुए हैं। और मेरा अगला सवाल भी आपसे ही है, क्योंकि देखिए कोरोना का दौर वाकई स्टूडेंट्स के लिए काफी नुकसान वाला दौर रहा है, तो ऐसे में पीडब्ल्यू ऐप की शुरुआत कर आपने उनको काफी ज्यादा सपोर्ट भी किया है। तो आज कितने स्टूडेंट्स ऐसे होंगे आपके साथ जो आ, इस तरीके से जो रिजल्ट्स में नहीं ला पा रहे होंगे, लेकिन आपके ऐप की वजह से उनको काफी ज्यादा मदद भी मिली होगी?
तो सबसे पहली बात तो ये कि जब कोरोना आया तो उस टाइम पे क्या हुआ कि ऑफलाइन कोचिंग होने लगी बंद। साल भर हमारे टीचर्स, मैं अपने टीचर्स को यहाँ से हैट्स ऑफ कहूँगा, अपनी टीम को हैट्स ऑफ कहूँगा, उन्होंने दिन रात मेहनत की। हमारी बहुत छोटी टीम थी और बहुत मेहनत की। लगातार टेस्ट हुए, टेस्ट की वीडियो सोल्यूशन आ रहे हैं, बच्चों की मेंटरशिप हो रही है, बच्चों की डाउट सॉल्विंग हो रही है, डीपीपी बन रहा है, वीडियो सोल्यूशन पढ़ा रहे हैं टीचर घंटे घंटे, आठ आठ घंटे टीचरों ने, बारह बारह घंटे टीचरों ने यूट्यूब पे पढ़ाया एग्जाम से पहले। तो बहुत ज़्यादा मेहनत की गई है और इस मेहनत का ही ये रिजल्ट था कि जो सिलेक्शन रेशियो है पीडब्ल्यू का काफ़ी बढ़िया रहा। अगर मैं नीट की बात करूं तो हर छः में से एक बच्चा हमारा सेलेक्ट हो रहा है। जेई की बात करूं तो करीब दस में से एक बच्चा सेलेक्ट हो रहा है। एडवांस की अगर मैं बात करूं जेई पर बात ये नहीं कि कौन आईआईटी या नीट में जा रहा है, क्योंकि हर कोई वहां पहुंच नहीं पाएगा। बात यह है कि लर्निंग आउटकम क्या है। क्या जो बच्चा आपके पास लेवल ए पे आया था क्या वो लेवल बी पे बाहर निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है, क्योंकि हर बच्चा तो पहुंच ही नहीं सकता, नंबर ऑफ सीट्स ही कम है। पर क्या ये हो रहा है कि वो आईआईटी में नहीं तो एनआईटी में पहुंच रहा है, एनआईटी में नहीं तो क्या किसी गवर्नमेंट कॉलेज में पहुंच रहा है, क्या उसके अंदर पढ़ने की वो ललक आई है? ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो शायद हमारे पास ना भी आते तो सेलेक्ट हो जाते, कहीं भी जाते सेलेक्ट हो जाते, वो होते हैं टॉपर्स, वो कहीं भी सेलेक्ट हो जाएंगे। पर पीडब्ल्यू के आने से आज वो बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं जो कि शायद सेलेक्ट ना होते।
कोई ऐसा बच्चा है जो कि, किसी गांव में बैठा है, किसी किसान का बेटा है, जिसके पास इस चीज़ के पैसे ही नहीं है कि वो पढ़ाई कर पाए, तो वो बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं। तो वो रिजल्ट्स मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं इंस्टेड ऑफ कि कौन टॉप रैंक में गया कौन नहीं गया। वो जो शायद सिलेक्ट ना होते, वो जो शायद जिंदगी में उतना अच्छा नहीं कर पाते अगर हम ना होते, या इतनी जल्दी ना कर पाते, कभी ना कभी तो कर ही लेंगे ना।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। रूबी भी क्यों-, क्योंकि मेरे साथ जुड़ी हुई हैं तो अगला सवाल मेरा रूबी से रहेगा। रूबी, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि पीडब्ल्यू ऐप से आप आखिर कैसे जुड़े और आपके इस कठिन सफर में पीडब्ल्यू आखिर क्या योगदान रहा है?
सो मैम, मैं बेसिकली 5 ईयर ड्रॉपर हूँ। तो मैं स्टार्टिंग में ऐसे ही मैं मेडिकल ट्रीटमेंट चला, मेरा ट्रीटमेंट हुआ 3 इयर्स। उसके बाद मैंने दोबारा से ऑनलाइन पढ़ना स्टार्ट करा क्योंकि फैमिली दोबारा से अफोर्ड नहीं कर सकती थी कोचिंग लेना एंड ऑल। तो मैंने पहले यूट्यूब से स्टार्ट करा। यूट्यूब के बाद मैंने जब सर से, सर के वीडियोस देखे तो फिर मैंने सर ने जब भी क्रैश कोर्स लॉन्च किया था तो मैं क्रैश कोर्स की स्टूडेंट थी। बेसिकली वहाँ पे जो कंटेंट पढ़ाया गया वो किसी भी इंस्टीट्यूट से लाख गुना बेटर था और सारे लेक्चर्स, डीपीपी, क्वेश्चन प्रैक्टिस सब कुछ पूरा बहुत ज़्यादा अच्छे से कवर किया गया था। सो, बस मैंने वहाँ पे फॉलो करा एमआर सर को और काफ़ी सारे physics Wallah के जो टीचर्स हैं सारे बेस्ट हैं, सब कुछ क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, तो मैंने वो फॉलो करा और इस बार मेरा स्कोर 635 मार्क्स था।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और मेरा अगला सवाल अब ऋतु चौहान से होगा। आपसे जानना चाहूंगी कि पीडब्ल्यू ऐप और साथ ही टीचर्स जो कि अब पीडब्ल्यू स्टार्स के नाम से फेमस है स्टूडेंट्स के बीच में, तो आपके इस सफर में आखिर ये कैसे मददगार साबित हुआ है?
स्टार्टिंग में मैम हम लोग यूट्यूब लेक्चर्स देखा करते थे, मैं और मेरा भाई। मेरा भाई भी इस ईयर physics Wallah के थ्रू सेलेक्ट हुआ है आईआईटी दिल्ली में। तो उसने physics Wallah के सर के, अ, फिजिक्स के लेक्चर्स देखने शुरू किए थे यूट्यूब पे और फिर मैंने भी यूट्यूब से स्टार्ट किया पढ़ना। फिर जब मेरा ये फोर्थ अटेम्प्ट था, इसके स्टार्टिंग में ही physics Wallah ऐप लॉन्च हुआ और यकीन बैच लॉन्च हुआ उस पर नीट के लिए। तब मैंने सोचा कि हाँ, यही वो मोमेंट है जब मुझे कोर्स लेना चाहिए। जैसे ही हम physics Wallah से जुड़े, उसके साथ ही टीचर्स का इतना एफर्ट था, 100% एफर्ट हमारे सिलेक्शन और हमारे एजुकेशन की तरफ ही लगा हुआ था। उनका मोटिव ही यही था कि हमें बच्चे को सिलेक्ट करना है from the day one. Day one से जो लेक्चर का क्वालिटी था, डीपीपी का क्वालिटी था, टेस्ट का क्वालिटी था, सब इसी चीज़ में ओरिएंटेड था। जितने भी टीचर्स हैं physics Wallah के, वो इसीलिए वर्क करते हैं पूरा, जितना भी करते हैं। लेक्चर्स चाहे 3 घंटे 4 घंटे, जैसे सर ने कहा 7-8 घंटे तक खिंच जाएं, लेकिन वो इसी चीज़ के लिए ओरिएंटेड है। तो सभी पीडब्ल्यू के टीचर स्टार्स ही हैं।
बिल्कुल, और उन्हीं स्टार टीचर से हम बात भी कर रहे हैं। अलख जी, अब मेरा अगला सवाल आपसे ही है कि टेक्नोलॉजी को आप कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं, खासतौर से अगर हम एजुकेशन की बात करें तो टेक्नोलॉजी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है?
मुझे लगता है धीमे धीमे हर क्षेत्र में, हर डिपार्टमेंट के अंदर टेक्नोलॉजी का इंपॉर्टेंस बढ़ता गया और ये चीज़ एजुकेशन के अंदर भी थी। ये मुझे रियलाइज़ हो गई थी 2015 में, और इसीलिए 2015 में जब मैं ऑफलाइन में पढ़ा रहा था तो मैंने देखा कि मैं वहाँ पे एक अच्छा टीचर बन गया था और क्लास में भीड़ होने लगी और मेरी क्लास में बच्चों की बैठने की जगह कम थी।
तो उसका सोल्यूशन क्या है? तो इसका सोल्यूशन उस टाइम मुझे देखा यूट्यूब, वो भी टेक्नोलॉजी है। तो मैंने कहा यूट्यूब पे पढ़ा सकता हूँ, वहाँ से बहुत सारे बच्चों को एक साथ पहुँच सकता हूँ। पहुँच गया पढ़ाने, पढ़ाना स्टार्ट कर दिया। अब वहाँ टेक्नोलॉजी की लिमिटेशन है यूट्यूब पे। वहाँ क्या दिक्कत है, वहाँ बच्चे को मैं असाइनमेंट नहीं दे सकता, असाइनमेंट का सोल्यूशन नहीं दे सकता, उससे इंटरेक्ट नहीं कर सकता, उसका टेस्ट नहीं करा सकता, उसकी रिपोर्ट नहीं ट्रैक कर सकता। और दूसरी दिक्कत क्या थी कि वहाँ मैं अकेला पढ़ा रहा था, ये भी खैर एक बात थी। फिर जब पीडब्ल्यू ऐप आया तो हमारे पास टेक्नोलॉजी आ गई। आज हमारे पास पीडब्ल्यू ऐप में डाउट इंजन है, जिसमें आप 24/7 डाउट पूछ सकते हैं। हमारी जो टेस्ट सीरीज है, टेस्ट के सोल्यूशन है, टेस्ट की एनालिटिक्स है, ये सारी चीजें बनाना टेक्नोलॉजी। अब आज जैसे हमारे पीडब्ल्यू ऐप में जो वीडियोस जाते हैं, बच्चों के पास अब फीचर होता है कि आप नेट बंद करके उसको डाउनलोड करके देख लो अपनी मनपसंद वीडियो क्वालिटी पर। ये बड़ा जरूरी है क्योंकि हमारी रीच है टीयर 2 टीयर 3 में, जहां दिन का 2 जीबी डेटा भी बहुत अहम है उन बच्चों के लिए, है ना। वो फीस के बराबर मानते हैं कि 2 जीबी डेटा में सब देखना है, तो बच्चा उसको 144p में, 240p में डाउनलोड करके अपने मनपसंद टाइम पे देख लेता है। कहाँ उसको कोचिंग के एक फिक्स टाइम पे ऑटो रिक्शा लेके 50 रुपए में जाना पड़ता था, वहां वेट करना पड़ता था, पसीने में लथपथ, जगह धूड़ के किस तरह से बैठे रहना है, टीचर कब आएगा, लेट आया जल्दी आया, और उसी टाइम पढ़ना है, क्लास छूटी तो छूट गई। पर कहा उसके बाद आज ये ऑप्शन है कि वो जब चाहे रात में बैठ के वीडियो डाउनलोड करके अपने मनपसंद टाइम पे जितनी बार चाहे, जिस स्पीड में चाहे वैसे देख सकता है। एग्जाम के टाइम चीजें भूल गया वापस रिवाइज कर सकता है। तो बहुत सारे एडवांटेज हैं टेक्नोलॉजी के। धीमे धीमे ये और आएगा और मेरा बिलीव है कि एक ना एक दिन फ्यूचर में कुछ इसका कॉम्बिनेशन आ जाएगा ऑफलाइन और ऑनलाइन का।
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं जैसा आप बता रहे हैं इजीली एक्सेसिबल भी है कि स्टूडेंट्स बाद में भी उसको देख सकते हैं वीडियोस को, तो ये उनके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल भी है।
बहुत ज़्यादा।
तो चलिए स्टूडेंट्स से लगातार हम बात कर रहे हैं और इसी कड़ी में मेरे साथ नवप्रीत जुड़ चुके हैं। नवप्रीत, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जैसे कि हमें पता चला है कि पीडब्ल्यू के साथ हुए इंटरव्यू में आप काफी कूल टाइप के स्टूडेंट्स थे, रिस्पॉन्सिबिलिटीज और टेंशन जैसी चीजें नजदीक भी नहीं थी आपके, लेकिन आपने अपनी जिंदगी को एक नया मोड़ दिया है, तो ये कहानी हम आपसे ही सुनना चाहते हैं, बताइए।
जैसा आपने बोला है, कूल और दिलचस्प एंड टेंशन को सामने नहीं आने देता था।
जी।
इसका सबसे बड़ा रीज़न तो ये था कि मदर का सपोर्ट, माँ का जो सपोर्ट होता है। टेंशन और दिक्कतें रहती हैं, सबको पता है फैमिली की कंडीशंस, जो अनस्टेबिलिटी है, रिसोर्सेज अगर कम है, बट मेरे तक वो पहुंचने ना देना सबसे बड़ी क्रेडिट्स पेरेंट्स को जाता है। मैं अच्छे से कर पाऊँ और पढ़ाई कर पाऊँ, अपनी प्रिपरेशन में फोकस रहूँ, सब मम्मी ने मेक श्योर करा। इसकी सबसे बड़ा क्रेडिट था मेरी माँ। एंड मदर हमेशा यही बोलती थी कि तुम चिंता मत करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ, तुम पढ़ाई पे ध्यान दो।
तो चलिए, जैसा कि आपने बताया कि आपकी मदर जो है आपकी एक बड़ी सपोर्ट सिस्टम रही है, और क्योंकि वो भी हमारे साथ है तो एक कमेंट मैं उनसे भी लेना चाहूंगी, कैसे देखती हैं आप अपने बच्चे के भविष्य को?
मेरे, मैं अपना भविष्य अपने बच्चों के अंदर ही देखती हूँ, क्योंकि I am single parents, तो मैंने छोटे से ही बस यही चाहा है कि मेरे बच्चे एकदम मतलब आगे निकलें, पढ़ाई करें बस, और मैंने इससे आगे और कुछ भी नहीं चाहा मैम। हाँ, ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जब से नवप्रीत ने मतलब Physics Wallah क्लास ज्वाइन करी थी, उससे पहले मतलब पढ़ाई तो करता था, लेकिन जैसे जैसे इसने physics Wallah से क्लास ज्वाइन करी थी, ये बहुत मतलब बहुत अच्छा करने लग गया था और ये टेस्ट भी देता था, तो मैं नंबर ज़रूर पूछती थी जैसे ही टेस्ट वगैरह जो भी होता था, तो मुझे बहुत अच्छा लगता था।
जी।
ज-, जब से इसने physics Wallah की क्लास ज्वाइन करी और आज, आ, शायद इसी की, उन्हीं की वजह से आज ये यहाँ तक पहुँच पाया है मैम।
तो देखा आपने कि पीडब्ल्यू ऐप इन स्टूडेंट्स के लिए कितनी ज्यादा मददगार साबित हो रही है। और इसी कड़ी में अब आदित्य भी क्योंकि मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आदित्य, आपसे जानना चाहूंगी, जेई और नीट दोनों ही एग्जाम्स को आपने क्रैक किया, तो आप कैसा फील करते हैं, आपने कुछ एक्सपीरियंस बताएं।
स्कूल में जब पढ़ाते थे फिजिक्स वाले टीचर जो थे वो उतना अच्छा नहीं पढ़ा पाते थे और मेरे को मतलब समझ बिल्कुल नहीं आ रहा था। तो फिर यूट्यूब पे पता चला physics Wallah sir के बारे में, तो वहाँ से पढ़ना स्टार्ट करा मैंने। फिजिक्स मेरी वहाँ से अच्छी होने लगी फुल, पूरी की पूरी। फिर केमिस्ट्री भी कराते थे तो वो भी हो जाती थी। फिर उसी वक्त सर ने आ, उम्मीद बैच लॉन्च कर दिया physics Wallah पे यूट्यूब पर ही, और उसमें ऐप पे भी उसके ऊपर क्वेश्चंस भी डालते थे सर। तो वो सब मतलब मैंने पूरा फॉलो करा, टेस्ट वगैरह भी वहीं से दिए, तो इस बार आराम से हो गया और मतलब अच्छा खासा कॉलेज भी मिल गया और साथ साथ जेई में भी अच्छी खासी रैंक आ गई इस बार।
चलिए, ये बहुत अच्छी बात है। आप खुद तो स्टूडियस हैं ही, लेकिन इस ऐप के जरिए आपको काफी मदद मिली है और वो उनके जो स्टार टीचर है वो हमारे साथ ही हैं। अलख जी, मेरा आपसे अब आखिरी सवाल है कि आपके फ्यूचर गोल्स क्या हैं, आप इन बच्चों को क्या मैसेज देना चाहेंगे ताकि इनका फ्यूचर ब्राइट हो सके?
अभी तो हमारा फ्यूचर गोल, जैसे आपने स्टार्टिंग में ही बताई कि हम लोग अभी प्राइमरली मेडिकल और इंजीनियरिंग में ही काम कर रहे हैं। तो अभी हम लोग को धीरे धीरे समझ में आया कि ये जो हम लोग काम कर रहे हैं, ये जो एजुकेशन हर बच्चे तक एक्चुअल पहुंचा रहे हैं, जो हम लोग आ, हर तबके के बच्चों तक एजुकेशन पहुंचा रहे हैं, ये सिर्फ आईआईटी, जेई और मेडिकल तक नहीं रुकना चाहिए। अभी और बहुत सी फील्ड है जहाँ घुसना है, जैसे कि लॉ के एंट्रेंस एग्जाम हो गए हमारे, सीए के एंट्रेंस एग्जाम हो गए हमारे, यूपीएससी के एंट्रेंस एग्जाम हो गए हमारे, हमारे डिफेंस का तो हमने स्टार्ट कर दिया है एंट्रेंस एग्जाम, नाइन टेंथ में भी हमने स्टार्ट कर दिया है। तो ये जो काम हम कर रहे हैं कि हर घर पहुंच जाए एजुकेशन, इसको एक्चुअल में सारे डिपार्टमेंट्स में हर सेक्टर में लेके जाना है। वो कैसे लेके जाना होगा इसी को हम फिगर आउट कर रहे हैं और धीमे धीमे हम बढ़ते भी जा रहे हैं और बच्चों के सपोर्ट से ही हो रहा है।
चलिए, तो आपकी नीयत अच्छी है और आपके इंटेंशंस अच्छे हैं, आपकी पूरी कोशिश है कि इन बच्चों तक एजुकेशन पहुंचे और वो कहते भी हैं कि अगर आप दूसरों की मदद करो तो भगवान आपकी मदद तो करता ही है। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको भविष्य के लिए। तो इसी के साथ हमारी इस खास चर्चा में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।